Hi friends, मेरा नाम है रवि और एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल PoolWala में। दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपको पूल मेंटेनेंस से रिलेटेड जानकारी प्रोवाइड करता हूँ ताकि आप अपने पूल को हमेशा क्लीन और हेल्दी रख सकें। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि swimming pool में bleaching powder कैसे डाला जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है उनके लिए जो अभी नए नए swimming pool मेंटेन करना सीख रहे हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, swimming pool में bleaching powder डालने के लिए हमें एक ड्रम की आवश्यकता होगी। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, इस ड्रम की कैपेसिटी 200 लीटर है। सो फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह 25 किलो की ब्लीचिंग की बोरी है जो कि हम swimming pool में आज यूज़ करने वाले हैं। दोस्तों, bleaching powder की बोरी में दोस्तों तीन पन्नियाँ होती हैं जो कि एयर टाइट होती है, bleaching powder की गैस को बाहर नहीं आने देती। दोस्तों, मैंने bleaching powder की बोरी का मुंह प्रॉपर ओपन कर लिया है ताकि हम ठीक से ड्रम के अंदर bleaching powder डाल सकें। दोस्तों, मैंने ड्रम में bleaching powder डालना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों, आप जब भी ड्रम में bleaching powder डालें तो मास्क और ग्लव्स ज़रूर पहनें सेफ्टी पर्पज़ के लिए। फ्रेंड्स, मैंने खाली ड्रम में bleaching powder डाला है। आप चाहें तो ड्रम को आधा भर के भी bleaching powder डाल सकते हैं। दोस्तों, जितनी ज़रूरत थी उतना केमिकल मैंने ले लिया है। बचा हुआ केमिकल मैं प्रॉपर टाइट करके जहाँ पर भी सूखी जगह होगी वहाँ पर रख देंगे। दोस्तों, कभी भी bleaching powder को गीली जगह पर ना रखें, नहीं तो मॉइस्चर के कारण वह ख़राब हो सकता है। दोस्तों, ड्रम में bleaching powder डालने के बाद मैंने इसे पानी से भर दिया है। दोस्तों, मैंने इसे पूरा नहीं भरा है, सात से आठ इंच खाली रखा है ताकि जब हम इसे डंडे से प्रॉपर मिक्स करेंगे तो पानी बाहर ना निकले। दोस्तों, bleaching powder मिक्स करने के लिए हमने एक डंडा ले लिया है, आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं डंडे की हेल्प से हमें bleaching powder को राउंड राउंड घुमाना है, left right, anti clockwise, clockwise, left right, ऊपर नीचे, दाएं बाएं। और दोस्तों, bleaching powder पेंदे में भी चिपक जाता है तो हमें पेंदे को भी अच्छे से डंडे से घीस कर bleaching powder निकालना है। और दोस्तों, इसे कम से कम 10 से 15 मिनट तक हमें ऐसे ही करते रहना है डंडे से, ताकि जो पानी के अंदर bleaching powder के लड्डू बने हैं वो प्रॉपर डिज़ोल्व हो जाए।
दोस्तों, मैंने bleaching powder को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे कम से कम एक घंटे और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ घंटे तक बिना डिस्टर्ब किए छोड़ देना है। दोस्तों, डिस्टर्ब नहीं करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि bleaching powder को एक से डेढ़ घंटा लगता है नीचे बॉटम पर सेट होने के लिए और उसके बाद ही हम ऊपर ऊपर का पानी डाल सकते हैं। अगर हम एक से डेढ़ घंटा वेट नहीं करेंगे, उससे पहले ही डाल देंगे तो क्या हुआ, bleaching powder पानी में ही मिक्स रहेगा और पूल में डालने के बाद पूरे पूल के पानी को वाइट वाइट कर देगा। इसीलिए एक से डेढ़ घंटा वेट करना ही है। उसके बाद ही हमें ऊपर ऊपर का पानी आराम से निकालते हुए पूल में डालना है। दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, मैं एक बार और बता रहा हूँ, हमें सिर्फ ऊपर ऊपर का पानी ही डालना है, ना कि पूरा bleaching powder डालना है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं कितनी आराम से पानी ऊपर ऊपर से ले रहा हूँ बिना bleaching powder को डिस्टर्ब किए। दोस्तों, ब्लीचिंग का पानी लाइट येलो कलर का होता है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा ब्लीचिंग का पानी रेडी है swimming pool में डालने के लिए। दोस्तों, आप इसे ब्लीचिंग का जूस भी बोल सकते हैं। दोस्तों, मैंने bleaching powder डालना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों, हम किसी भी एक कॉर्नर से bleaching powder डालना स्टार्ट करेंगे, जैसे कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। दोस्तों, जैसे मैं ब्लीचिंग का पाउडर एकदम आराम आराम से ऊपर से निकाल रहा हूँ, सेम आपको भी वैसे ही निकालना है। दोस्तों, ब्लीचिंग के पानी को हमें पूल के चारों तरफ बराबर डालना है। दोस्तों, जब भी आपका पूल हरा हो तो bleaching powder की डोजिंग ज़रूर कीजिएगा, भले ही आपका पूल लाइट ग्रीन हो या डार्क ग्रीन हो। दोस्तों, bleaching powder का केमिस्ट्री नेम कैल्शियम हाइपोक्लोराइड है। दोस्तों, आप जब भी swimming pool में bleaching powder की डोजिंग करें तो bleaching powder डालने के बाद उसमें फिटकरी ज़रूर डालें, ताकि पानी के अंदर और bleaching powder की जो भी डस्ट हो वो बॉटम पर सेटल हो जाए। दोस्तों, हमेशा bleaching powder की डोजिंग शाम के टाइम पे करें ताकि bleaching powder रात भर में अपना काम ठीक से कर सकें। और दूसरे दिन हमें वैक्यूम करना है, वो भी वेस्ट पे। अगर आपके यहाँ सैंड फिल्टर है, मल्टीपोर्ट वॉल है और वैक्यूम पॉइंट पूल के अंदर ही है तो आपको वेस्ट पर वैक्यूम चलाना है। और अगर आपके पास ट्रॉली पंप है तो उसका पानी जो भी हम वैक्यूम करेंगे उसका पानी बाहर फेंकना है, वापस फ़िल्टर करके पूल में नहीं देना है। अगर हम वैक्यूम वाला पानी फ़िल्टर करके पूल में दे देंगे तो वो पूरे पानी को धुंधला कर देगा, जिससे कि ब्लीचिंग करने का कोई सेंस नहीं निकलेगा।
दोस्तों, आज की वीडियो में मैंने आपको बताया है कि swimming pool में bleaching powder कैसे डाला जाता है। दोस्तों, swimming pool में bleaching powder डालने के और भी कई तरीके हैं, मैंने सिर्फ आपको एक बताया है। इसके अलावा दोस्तों, मैंने ये नहीं बताया कि bleaching powder की कितनी क्वांटिटी मैंने पूल में डाली है। दोस्तों, यह पूल की साइज़ और पानी की कंडीशन पर डिपेंड करता है। दोस्तों, कितनी क्वांटिटी में bleaching powder डालना चाहिए पूल में, इसके लिए मैं एक डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं आपके लिए पूल से रिलेटेड वीडियोस लाता रहूँगा, जिससे कि आप अपने पूल को हमेशा क्लीन और हेल्दी रख सकें। धन्यवाद।
Audio Jungle.